Hello ji, this is Aman Agarwal. So guys, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं इन्फोसिस अपडेटेड पैटर्न के बारे में, क्योंकि इन्फोसिस लेके आ चुकी है एक मास हायरिंग। एंड जितने स्टूडेंट्स को नहीं पता है मैं आप लोग को बता देता हूँ, ये हायरिंग ऑन कैंपस होने वाली है। इन्फोसिस हायरिंग लेके आ चुकी है सिस्टम इंजीनियर प्रोफाइल पे, जिसका पैकेज रहने वाला है three point six L P. Package थोड़ा सा मिनिमम है, मतलब अदर कंपनीज के कंपैरिजन में अगर हम बात करें, असेंचर, कॉग्निजेंट, कैपजेमिनी के अगर मैं कंपैरिजन में बात करूँ तो इसका पैकेज थोड़ा सा कम है। बट आपको ये चीज नहीं देखनी है कि पैकेज क्या है, अभी आपका इनिशियल फेज है, अभी आपको ये देखनी है कि आपको भी फिलहाल कंपनी के अंदर जाना है। अभी आपको एक बार एंट्री लेनी है, एक बार आपको एक्सपीरियंस आ जाएगा तो आप इजीली स्विच कर लोगे। तो इन्फोसिस एक बहुत अच्छी कंपनी है, आप सभी को पता है। इन्फोसिस एक रेप्यूटेड कंपनी है, एक बहुत बिग टेक कंपनी है। तो अभी आपका अगर एक बहुत अच्छी कंपनी के अंदर हो जाता है सिलेक्शन, चाहे आपकी एसेंचर हो, चाहे आपकी इन्फोसिस हो, चाहे आपकी कैपजेमिनी, तो अभी आपको ऑफर लेटर रिसीव करना है। अभी आपको जो भी आपके पास ऑफर लेटर आता है, चाहे इन्फोसिस की तरफ से आए चाहे एसेंचर की तरफ से आए, अभी आपको वो एक्सेप्ट करना है एंड अदर कंपनीज के अंदर ट्राई करना है, ठीक है। तो इन्फोसिस का क्या अपडेटेड पैटर्न रहने वाला है, ठीक है, वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, पूरी कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूँ। अगर आप ये वीडियो अच्छी तरीके से देख लोगे, कंप्लीट वीडियो देख लोगे, तो मेरी गारंटी है आपको कोई और वीडियो देखने की नीड नहीं पड़ेगी। एंड जितने स्टूडेंट्स भी चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी आपके लिए इन्फोसिस का जो असेसमेंट होता है उसके लिए भी अभी कंटेंट आने वाला है, तो इस चैनल पे भी काफी कंटेंट आने वाला है। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तो तुरंत के तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। एंड जितने भी न्यू व्यूअर्स है, जितने भी न्यू स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको राउंड्स के बारे में बता देता हूँ। काफी स्टूडेंट्स का डाउट रहता है कि भैया कितने राउंड्स हो गए। तो देखो, सबसे पहला इनका एक असेसमेंट होता है, जो ऑनलाइन असेसमेंट होता है, एंड सेकंड is interview. अब अगर आप ये सोच रहे हो कि असेसमेंट के अंदर चीटिंग हो जाएगी, तो ये मत सोचना। असेसमेंट के अंदर चीटिंग के चांसेस काफी कम रहते हैं, क्योंकि आपको एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम के अंदर एक limited amount of question solve करने होते हैं, एंड जो थोड़ा सा एक हेक्टिक हो जाता है। अगर आप गूगल सर्च भी करोगे, आपको इन्फोसिस के अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं वो निन्यानवे परसेंट क्वेश्चंस आपको गूगल पे नहीं मिलेंगे, क्योंकि रीजनिंग के क्वेश्चंस हुए, क्वांट के क्वेश्चन हुए, उनका थोड़ा लेवल अच्छा खासा लेवल लगता है, मीडियम लेवल के क्वेश्चंस हम मान सकते हैं कि इन्फोसिस पूछती है। तो आप अगर ये सोच रहे हो कि चीटिंग के भरोसे आप चीजें कर लोगे, आप शॉर्टलिस्ट हो जाओगे इंटरव्यू के लिए, तो प्लीज ये मत सोचना। अपनी प्रिपरेशन कर लो, अपना क्वांट पढ़ लो, अपना रीजनिंग पढ़ लो, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है। अभी काफी स्टूडेंट्स के कॉलेजेस के अंदर रजिस्ट्रेशन हो चुकी होगी एंड अभी काफी स्टूडेंट्स के कॉलेजेस के अंदर अपकमिंग इन्फोसिस का असेसमेंट होगा। तो ये हायरिंग ऑन कैंपस होने वाली है। अब मैं आपको एक बार असेसमेंट्स के बारे में बता देता हूँ कि क्या क्या आने वाला है। तो ये सब सेक्शंस है, मैं आपको सब सेक्शंस में चीजें बताऊंगा। अपडेटेड पैटर्न रहने वाला है। तो ये पूरा का पूरा आपका एक ऑनलाइन असेसमेंट, एक असेसमेंट होगा, जिसके अंदर ये छोटे छोटे सब सेक्शन रहने वाला है। जैसे आपका पहला रीजनिंग एबिलिटी का रहेगा, उसके बाद क्वांट का रहेगा, उसके बाद वर्बल का रहेगा, उसके बाद सूडो कोड रहेगा।
तो मैं हर एक सेक्शन की डिटेलिंग बता देता हूँ। Reasoning ability test, reasoning ability test के सेक्शन के अंदर आपके रीजनिंग के क्वेश्चन आएंगे, आपके कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन आएंगे, आपके फिगर वाले क्वेश्चन आएंगे, जिसके अंदर आपको दिमाग लगाना पड़ता है कि ये पैटर्न, दो पैटर्न दे दिया आपको और आपका नेक्स्ट पैटर्न पूछ लिया। कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस आप लोगों को पता है कि ए बी ए हमने वन टू थ्री पे कोड किया है तो सी डी ए ये किस पे होगा, मतलब ऐसे करके कोई भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाने की ज्यादा प्रोबेबिलिटी है, जिसके अंदर आपके फिफ्टीन क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। रीजनिंग एबिलिटी के अंदर फिफ्टीन क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। टाइमिंग ट्वेंटी फाइव मिनट्स रहने वाली है, तो ये चीज बहुत ध्यान से करना। ट्वेंटी फाइव मिनट्स के अंदर आपको फिफ्टीन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं एंड जो भी आप क्वेश्चंस करोगे उसको एक रूल से करना। एक हमारा रूल है टू रेशो वन। अभी टू रेशो वन क्या रूल है, दो बार हमेशा क्वेश्चन को रीड करना, हमेशा क्वेश्चन रीड करना दो बार, एंड एक बार जो भी आप आंसर टिक कर रहे हो, जो भी आप आंसर चूज कर रहे हो वो आपको एक बार चूज करना है। तो दो बार अगर आप क्वेश्चन को रीड करोगे तो पहली बात तो आपको क्वेश्चन की नॉलेज हो जाएगी एंड बहुत ध्यान से क्वेश्चन को सोल्व करना। एंड टाइम बाउंड एक बहुत बड़ा एक आपके लिए गैप बनेगा, क्योंकि टाइम बाउंड की वजह से काफी स्टूडेंट्स शॉर्टलिस्ट नहीं हो पाते हैं, काफी स्टूडेंट्स क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं। तो अपना टाइम उस हिसाब से आपको मैनेज करना है। टाइम मैनेजमेंट एक अनदर लेवल की स्किल है, एक अलग ही लेवल की स्किल्स है जो आपको काफी हेल्प करेगी। तो अपना टाइम मैनेज आपको करना आना चाहिए कि आपको कैसे एक पर्टिकुलर टाइम में आपको कुछ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, ठीक है। Now come to the section two, quantitative ability test. Quants के अंदर आप सभी स्टूडेंट्स को पता है क्वांट्स का सेक्शन थोड़ा सा टफ रहता है। टाइम एंड वर्क जैसे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, स्पीड डिस्टेंस टाइम जैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, speed distance and time, permutation combination, ये क्वांट्स के क्वेश्चन जैसे आपने देखे होंगे क्वांटिटेटिव एबिलिटी के अंदर जो क्वेश्चंस आते हैं, टेन क्वेश्चंस यहाँ पे रहने वाले हैं। थोड़ा सा इनका level medium to high level हो सकता है, बट मीडियम लेवल के क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो ये मत सोचना कि यहाँ पे सिंपल क्वेश्चंस होंगे, जो इनका लेवल रहेगा वो एक ठीक ठाक लेवल का यहाँ पे क्वेश्चंस देते हैं इन्फोसिस, मीडियम लेवल का क्वेश्चंस रहने वाला है। एंड अगर आप इस असेसमेंट के लिए शॉर्ट लिस्ट हो जाते हो तो जैसे मैंने आपको बताया था कि आपका नेक्स्ट राउंड इंटरव्यू राउंड है। थर्टी फाइव मिनट्स के अंदर आपको टेन क्वेश्चंस करने होंगे, तो अप्रोक्स आपको आपको पर क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं थ्री मिनट्स पर क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। तीन मिनट अगर आपको एक क्वेश्चन के लिए मिल रहा है तो इनफ है, एंड आप तीन मिनट के अंदर आप इजीली कर लोगे, ठीक है। एंड देखो जो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो थोड़े से डिफिकल्ट होते हैं, तो प्लीज उसको एट the end अपना लास्ट में उसको अटेम्प्ट करना। पहले जो क्वेश्चन आपको लग रहा है, सपोज आपको स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम आता है तो आप इनके क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। आपको टाइम एंड वर्क आता नहीं है तो आप ये चीजें बाद में करना, ठीक है। तो जो चीजें आती है वो पहले अटेम्प्ट करना, जो चीजें नहीं आती है वो बाद में अटेम्प्ट करना। Move to the section three, verbal ability test. तो देखो ये कुछ आप पढ़ के भी जाओगे तो इससे कुछ होने वाला नहीं है।
वर्बल एबिलिटी के क्वेश्चंस रन टाइम पे आप करोगे, आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, प्रोनाउंसिएशन अच्छी होनी चाहिए, फिल इन the blanks के क्वेश्चंस वहां पे देखने को मिल सकते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चंस ट्वेंटी मिनट्स के अंदर सॉल्व करने हैं, तो यहाँ पे आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम मिल जाएगा। तो इसकी वजह से ये मत सोचना कि हमारे पास टाइम है, हर सेक्शन के एक अलग अलग टाइम है, अलग अलग कट ऑफ रहेगी। तो वर्बल एबिलिटी के अंदर ट्वेंटी क्वेश्चंस ट्वेंटी मिनट्स के अंदर करने हैं, तो इस चीज का बहुत ध्यान रखना। Now move to the section four, pseudo code. अब सूडो कोड आपने करे होगे, आपको एक बड़ा फॉर्मेट में कोडिंग क्वेश्चंस मिल जाएंगे, आपसे उसका आउटपुट पूछा जा सकता है कि भैया इसका आउटपुट क्या होगा, तो ये सूडो कोड के क्वेश्चंस आपको देखने को जरूर मिलेंगे। फाइव क्वेश्चंस रहने वाले, टेन टेन मिनट्स, मतलब टू मिनट्स पर क्वेश्चन मैं बोल सकता हूँ। फाइव क्वेश्चंस रहने वाले, टेन मिनट्स के अंदर आपको सोल्व करने हैं। तो सूडो कोड के क्वेश्चंस आपको पेन पेपर पे सोल्व करना है, वहां पे देखना है कि क्या आउटपुट आ रहा है, आउटपुट बेस्ड क्वेश्चन हो सकते हैं, एक्सोर पे क्वेश्चंस हो सकते हैं, तो सूडो कोड के क्वेश्चंस रहने वाले हैं। Now move to the section five, numerical puzzle test. Puzzle based question होंगे, फोर क्वेश्चंस यहाँ पे रहने वाले हैं, टेन मिनट्स के अंदर आपको सोल्व करने होंगे। Now move to the section six, English grammar test. ये आपका इंग्लिश बेसिस पे रहने वाला, ग्रामर ग्रामेटिकल चीजें चेक होगी आपकी कि आपको ग्रामेटिकल कितनी नॉलेज है। फाइव क्वेश्चंस रहने वाले, टेन मिनट्स रहने वाले हैं। मुझे पता है ये सब चीज मैटर नहीं करती, देखो आप एक टेक्निकल बंदे हो, आप टेक्निकल फील्ड में हो, तो ये इंग्लिश और ये वर्बल एबिलिटी, ये सब चीज एक ये मान लेना कि एक शॉर्ट लिस्टिंग का आपका पाथ है, उनको शॉर्ट लिस्टिंग करानी होती है कंपनी को, तो इसलिए मल्टीपल डायमेंशंस पे जज करेंगे। तो ये आपका सेक्शंस थे। And last is English writing test. इसके अंदर आपको कोई भी टॉपिक मिल जाएगा जिसके ऊपर आपको पूरा पूरा लिखना पड़ेगा। तो एक क्वेश्चन रहने वाला है, दस मिनट के अंदर आपको ये करना होगा। तो ये कंप्लीट आपका मैंने पूरा प्रोसेस बता दिया है, अपडेटेड पैटर्न है। अभी रिसेंटली इन्फोसिस ने भी अभी अपना पैटर्न अपना लॉन्च किया है, अभी आपका पैटर्न आपको दिख जाएगा, वेबसाइट्स वगैरह पे भी देखोगे तो आपको दिख जाएगा। तो अभी रिसेंटली इन्फोसिस का अपडेटेड पैटर्न है जो उन्होंने शेयर किया है। मैंने आपको हर एक चीज़ बहुत डिटेलिंग में बता दी है, हर एक चीज़ की बिल्कुल क्वेश्चंस बता दिए, मिनट्स बता दिए, चीज़ें बता दी कि क्या क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं। अभी इस चैनल पे आप लोगों के लिए काफ़ी वीडियोस आने वाली है जो आपके इन्फोसिस असेसमेंट के लिए, इन्फोसिस इंटरव्यू के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। एंड लास्ट है हमारा इंटरव्यू, लास्ट है हमारा इंटरव्यू। इंटरव्यू के अंदर क्या क्या चीज़ें पूछे जाने वाली है मैं आपको एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ। जब आपका इंटरव्यूज होगा, देखो आपका भी असेसमेंट होगा, अभी बहुत जल्दी इंटरव्यू के लिए भी एक मैं कंप्लीट वीडियो डाल दूंगा। तो इंटरव्यू के अंदर आपसे ऊप्स के क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस है, डी एस ए के बेसिक क्वेश्चंस आपसे पूछे जाने के चांसेस है, कोडिंग क्वेश्चंस आपसे पूछा जा सकता है, कंप्यूटर सब्जेक्ट्स, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, कंप्यूटर सब्जेक्ट्स आपसे ज़्यादा पूछा जा सकता है, एंड लास्ट is project. तो ये चार चीज़ आपसे पूछे जाने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है इंटरव्यू के अंदर। तो मैं कंप्लीट वीडियो डाल दूंगा असेसमेंट के लिए भी, अभी आप लोग के लिए काफ़ी कुछ आने वाला है, तो इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। एंड अगर आपका जो भी डाउट है, अभी जितने स्टूडेंट्स का अपकमिंग इन्फोसिस असेसमेंट है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे कमेंट के अंदर बताना कि भैया हमारा असेसमेंट है, तो जिससे मैं आपके लिए जल्दी जल्दी वीडियो लेके आऊँ। तो जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।